ये कहान ये 15 साल के एक लड़की की चो पहली बार इंटिमेट होती है लेकिन इसके बाद उसकी पूरी लाइफ चैन्च हो जाती है हेलो दोस्तो आज हम एक्सप्लेंग करने वाल है 2005 में आई एक इटालियन मुवी जिसका नाम है मेले साबी मुवी श्टाट होती है और हम 15 साल की मेले सा को देखते है मेले सा अपनी मौब और अपनी ग्राण मदर के साथ रहती थी मेले सा और उसकी मौब के आपस में ज़्यादा बनती नहीं थी इसलिए वो अपनी ग्राण मदर के बहुत करिब थी उसके ग्रान मदर को सिगरेट पीने की आदत थी इसलिए उनकी तवयत अक्सर खराब रहती थी एक सुबह मलेशा खुद को टच कर रही थी लेकिन तब ही उसकी मोमा जाती है और वो खुद को रोक लेती है फिर मलेशा डेनियल के घर जाती है डैनियल मलेसा का क्लासमेट था और आज उसके घर पार्टी थी आज वो नर्वस थी क्योंकि वो डैनियल को बहुत पसंद करती थी पर डैनियल ने उस पर कभी ध्यान ही नहीं दिया डैनियल के घर कई दोस्ट स्वीमिंग कर रहे थे ये देखके मलेसा भी स्वीमी करने जाती है जब वो उनके पास चाकर बैठती है तब डैनियल उसे पानी में खीच लेता है पर मेलेसा को स्वीमी करना नहीं आता था जब इस बात का पता डैनियल को चलता है तब वो उसे पकड़के किनारे तक ले आता है और फिर मेलिसा से कहता है कि आओ तुम्हे कुछ दिखाता हूँ ये सुनके मेलिसा डर जाती है कि क्या दिखाएगा पर वो गार्डन दिखाता है अब यहाँ डैनियल मेलिसा से कहता है कि मैं तुम्हे स्वीमिंग करना सीखाँगा पर इसके लिए तुम्हे हर रोज यहां अकेले आना होगा ये सुनके मेलेसा खुश हो जाती है और उसे हाग कर देती है इसके बाद ये दोनों बेटके बाते करने लगते है जहां मेलेसा डैनियल को बताती है कि वो अभी भी वरजिन है मेलेसा की बातों से डेनियल को पता चल जाता है कि मेलेसा उस से प्यार करती है तो वो इस चीज का फाइदा उटाता है और मेलेसा भी मना नहीं करती क्योंकि वो उसे बहुत पसंद करती थी मेलेसा के छोटिया अब खत्म हो गए थी और आज उसका स्कूल में पहला दिन था जहां स्कूल में मेलिसा डेनियल का बैट करती है पर वो नहीं आता असर में उस दिन के बाद डेनियल कभी मेलिसा से मिला ही नहीं और नहीं कभी उसमें कॉल किया था मेलिसा की दोस्त मेलिसा को बजाती है कि तुम उसे बूर जाओ पर वो उसकी बात नहीं मानती वो अपनी बुक में डैनियल के बारे में लिखती है कि वो कभी उसे माफ नहीं करेगी कुछ दिनों बाद मेलसा के फ्रेंड मेलसा को बताती है कि डैनियल एक कलिब में है तो वो दोनों उस क्लिप में जाते हैं, जहां कई दिरों बाद मेलेसा डेनियल को देखती है, डेनियल भी उसे देख लेता है, और उसके पास आता है, जहां वो उसे कहता है, कि अब तुम काफी बड़ी हो गई हो, इसके बाद वो उसे ड्रीक ओफर करता है, तब भी वहाँ देनियल का एक दोस्त आता है, और वो मेलेसा की तारिफ करने लगता है, यह सुनके देनियल भी मेलेसा की तरफ अट्रेक्ट होई जाता है, और उसे कहता है, कि वो उसे अकेले में बात करना चाता है, तो मेलेसा भी उसके साथ चली जाती है, डेनियल उसे अपने घर ले जा जहां वो दोनों intimate होते है मिलिष्व कहती है कि वो उसे प्यार करती है लेकिन डीइनल उसे कहता है कि तूप पागल हो कि दरसल डीइनल उसका फायदा ऊठाना चाहता था इसाइडान के बाद मेलिष्व कूरी अब इसके बाद मेलेसा की ग्रानमदर की तबियत अचानक खराब हो जाती है इसलिए मेलेसा की मौम उन्हें होस्पिटल में एडमिट करना चाती थी पर ये मेलेसा को गलत लग रहा था उसे लग रहा था कि उसकी मौम उसे उसकी ग्रानमदर से दोर करना चाती है इस बात पर मेले साह और उसकी मोम की बहस हो जाती है अगले दिन जब वो स्कुल जाती है तब वो काफी उदास होती है जिस वज़े से सब उसका मज़ा को डाने लगते है पर एक मारको नाम का लड़का उसकी फिलिंग समझ रहा था स्कुल के बाद मेले साह अपने फ्रेंड के साथ काफी चाओ पर जा दी है जहां एक आदमी उसे देखने लगता है तब मेले साह उसकी फ्रेंड से कहती है कि देखो कैसे वो उसको अट्रेक्ट करेगी जैसे ही वो आदमी उनके पास आकर बैठता है पोर्ट कर वहां से चली ज जाती है उसने ये तोय किया था कि अब वो बस लोगों की फिलिंग्स के साथ खेलेगी जब वो घर पहुशती है तो वो देखती है कि उसकी ग्राण मदर उसके घर आप यू अच्छी लग रही है तो वीडियो को लाइक और चैनल को सस्क्राइब जरूर कर दें ये देखकर व को भी बताती है पर वो इस बात पर ज़्यादा ध्यान नहीं देदी तो मेलिसा की ग्राण मदर खुद मेलिसा को समझा दी है इसके बाद मेलिसा को डेनियल का कौल आता है और वो उसे अपने पास बुलाता है वो उसे कहता है कि वो उसे काफी मिस कर रहा है तो मेलिसा पहले देनियल मेलेसा को आखे बंद करने को कहता है, जब मेलेसा आखे बंद करती है, तब भी देनियल अपने दोस्त को बुलाता है, और उसका दोस्त आखे मेलेसा को किस करने लगता है, दरसल देनियल मेलेसा के साथ सोलो वसस डूओ खेलना चाता था, पर मेलेसा गुसा होकर वहा वह स्थोग के लिए मान चाती है, एसा करके या तो वो डेनियल को चलाना चाती थी, या फिर वो इस चीज को ट्राइ करना चाती थी, अगले दिन वो यह सारी बात्य अपने फ्रेयन को बताती है, ये सुनके उसकी दोस्त उसे डारती है और उसे ऐसी चीजों से दूर रहने को कहती है पर मेलेसा को इन सबसे काफी खुशी मिली थी और वो एडल साइट पर अपना अकाउंट ओपन करती है ताकि वो अपनी बाते सब के साथ सेर कर सके एक दिन स्कूल में उन्हें साइस म्यूजिम में ले जाया जाता है जब वो वहां बैठी होती है तब भी उसके पास एक आदमी आके बैठता है जो उसी म्यूजिम में काम करता था अब यहां मेलेसा उसके साथ इंटिमेट होती है मेले से अपनी सारी प्राइवेट बाते अपनी बुक में लेकती थी जब एक दिन वो स्कूल जाती है तब वो देखती है कि उसकी प्राइवेट बुक सब पढ़ रहे थे ये देखके उसे बहुत गुसा आजाता है और वो उसकी फ्रेंट को बहुत डाड़ती है जब वो घर चाती है तब वो देखती है कि उसकी ग्राइवेट मतर को अपना जीवन साथी मिल गया है ये देखके उसे भी अंदर ही अंदर ऐसा फेल होता है कि कास उसे भी कोई ऐसा मिले जो उसे बहुत प्यार करे अगले दिन स्कूल के बाद जब मेलेसा घर चा रहे थी तब ही पीछी से उसकी फ्रेंड आती है और उसे उस चेज के लिए माफी मागती है पर मेलेसा उसे इग्नूर कर देती है वही पास ही एक लड़का मेलेसा को देख रहा था उसका नाम मार्को था और वह मेलेसा को बहुत पसंद करता था पर मेलेसा ने उसे कभी ज़्यदा भाव नहीं दिया मार्को उसे बात करने के लिए उसके पास आता है पर तब ही मेलेसा को डेनिल के फ्रेंड का कॉल आता है और वह उसे मिलने के लिए बुलाता है जब मेलेसा उसे मिलनी जाती है तब वो उसे एक बंकर मिले जाता है पहले तो मेलेसा मुना कर देती है पर वो उसे किजी तरह से मुना लेता है वो उसकी आँखों पर पट्टी बांद के उसे बंकर के अंदर ले जाता है जहां और भी लड़के थे वो सब भी मेलेसा को किस करने लगते हैं मेलेसा भी उने मना नहीं करती और सब के साथ एक के बाद एक इंटिमेट होती है ये सब भी वही लड़के थे जो उस दिन डैनिल के सुमयमपूर में थे जब वो स्कूल जाती है तब सबी स्टूडन उसे ही देखने लगते है और उसका मजा को डाने लगते है पर मेलेसा अंधर ही अंधर सोचती है कि जो उसने किया है उसे उस बात का कोई पश्तावा नहीं है और वही सही है एक दिन मेलेसा की मॉम मेलेसा के कमरे में जाती है जहां वो उसके डायरी पढ़ लेती है और इसके बाद वो मेलेसा के बारे में सब कुछ जान गई थी वो मेलेसा को कॉल करती है पर वो कॉल नहीं उठा रही थी दरसल वो एक आदमी के घर गई हुई थी मेलेसा की मौम ये बात मेलेसा की गरान मतर को बतानी चाती है पर वहाँ जाके उसे पता चलता है कि वो अब इस दुनिया में नहीं रही ये सुनके उसे बहुत हट होता है जब मेलेसा वापस आती है तब उसकी मौम उसे उस डायरी के बारें पुछती है तब मेलेसा कहती है कि हाँ ये सब सच है ये सुनके उसकी मौन को बहुत हाट होता है उसे अब पश्टावा हो रहा था कि वो उसका ख्याल नहीं रख पाई वो उससे माफी भी मागती है तो वहीं दूसरी तरफ मेलेसा को भी अब गिल्टी फिल होता है और वहीं से वो अपनी गंदी आदोतों को छोड़ने का फैसला करती है कुछ टाइन बात जब वो स्कूल चाती है तब वो देखती है कि डैनियल अपनी दोस्त से लड़ रहा था क्योंकि उसी की बज़े से मेलेसा सबी लड़कों के साथ इंटिमेट हुई थी तब भी डैनियल मेलेसा को देख लेता है और उससे बात करने की कोशिश करता है पर अब मेलेसा उसे जरा भी भाव नहीं देती एंड में हम देखते है कि मेलेसा की लाइफ अब चैंज हो गई थी वो अपनी मॉम के साथ बहुत खुश थी और अपनी लाइफ को जे रही थी और यहां यह मॉवी एंड हो जाती है